वित्तीय वर्ष 2022-23 का आम बजट पेश हो चुका है और यूपी में चुनाव है। ऐसे में ये बजट क्या चुनावी है या नहीं, ये जानने के लिए मैं यूपी के deputy CM doctor Dinesh Sharma ji के पास हूँ। सर, जाहिर है बीजेपी की सरकार ने बजट पेश किया है तो आप इसको बहुत अच्छा बजट बताएँगे, लेकिन यूपी को इस बजट से क्या मिला?
देखिए, उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा और अगर आज के शब्दों में कहें कि विगत पाँच वर्षों में सबसे ज़्यादा प्रगतिशील, क्योंकि 11 लाख करोड़ की अर्थव्यवस्था से वो 22 करोड़ की अर्थव्यवस्था में पाँच साल में बदल चुका है। इसलिए सबसे ज़्यादा लाभ लाभ का इस बजट से भागीदार उत्तर प्रदेश बनने वाला है। सौर ऊर्जा के क्षेत्र में अगर आप देखो तो जो टारगेट रखा गया था उसके उसके उत्पादन का 2030 तक का, उस टारगेट को उत्तर प्रदेश में केवल हमने 2021 में प्राप्त कर लिया। 19,500 करोड़ रुपए का जो सौर ऊर्जा के क्षेत्र में बजट का प्रावधान है, निश्चित रूप में उत्तर प्रदेश में सौर ऊर्जा के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन का परिचायक बनेगा। डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना हमने पहले से उच्च शिक्षा विभाग में करी। अठहत्तर हज़ार ई कंटेंट्स हमने अपलोड किए थे। आई I T Kharagpur ऐसे लोगों ने भी ऑस्ट्रेलिया के तमाम विश्वविद्यालयों हमारे साथ में टाई अप किया। आज इतना ज़्यादा जो दो दो सौ नए टीवी चैनल के माध्यम से जो ऑनलाइन टीचिंग की व्यवस्था की गई है, हमने पहले से शुरू किया था उत्तर प्रदेश में। ज़ाहिर सी बात है हमारे वहाँ वो व्यवस्था गतिमान है, उससे सबसे ज़्यादा लाभ हमको मिलने वाला है। पूरे ग्रामीण क्षेत्रों में जो इंटरनेट कनेक्शन के लिए जो ब्रॉड बैंड की स्थापना का जो लक्ष्य रखा गया है, उससे सबसे बड़ा भाग उत्तर प्रदेश का आच्छादित होने वाला है।
सर, लेकिन एक सवाल आम आदमी का उठता है कि आम आदमी जो कोरोना की मार से दो साल से प्रभावित है, वो भी कुछ रिलैक्सेशन की उम्मीद कर रहा था और बहुत बड़ी आबादी यूपी की है, आम आदमी को क्या मिला?
हाँ, आम आदमी के लिए तो सारी चीज़ें हैं। अगर आम आदमी के लिए आप देखो तो तमाम चीज़ें सस्ती हुई हैं। आप अगर आम आदमी के लिए देखिए तो गैस का जो कमर्शियल गैस का सिलेंडर था, मोबाइल है, फ़ोन है, चार्जर, मोबाइल फ़ोन का चार्जर है, जूता, चप्पल, कपड़ा, कृषि उपकरण, खेती का सामान, विदेशी मशीनें, तमाम चीज़ें आज आम आवाम के लिए सस्ती हुई है। मोबाइल फ़ोन वगैरह ये आम लोगों के लिए है ना, कपड़ा आम लोगों के लिए है ना। टैक्स के स्लैब में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। पाँच लाख रुपए तक का आमदनी में टैक्स का रिलैक्सेशन जो पिछली बार था वो आज भी एज इट इज़ लागू है। इसके अलावा मध्यम वर्ग को ही तो मिलने वाला है। साथ में जो उत्तर प्रदेश के लिए सबसे बड़े लाभ की बात आएगी कि जो जीरो बजट खेती है या मूल संवर्धन की तमाम योजनाएँ हैं या जिसको कहना चाहिए कि रासायनिक खाद से मुक्त जो खेती है, उस वो करने के लिए गंगा नदी के पाँच किलोमीटर के दायरे में उसको करने का जो उपक्रम करने के लिए बहुत बड़ा फंड केंद्र सरकार ने आयोजित किया है, उसका सबसे बड़ा लाभ जो मिलने वाला है वो उत्तर प्रदेश को मिलने वाला है। क्योंकि उत्तर प्रदेश पे जो गंगा नदी का जो भाग आता है वो हम समझते हैं शायद अस्सी प्रतिशत के आसपास आता होगा। तो ये उत्तर प्रदेश के लिए जहाँ एक लाभदायक परियोजना के रूप में आएगी, वहीं पच्चीस हज़ार किलोमीटर का जो हाईवे बन रहा है, बीस हज़ार करोड़ रुपए जिस पे खर्च हो गए, उसका बहुत बड़ा भाग आज उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा हाईवे बनाने वाला प्रदेश बना है। तो उसका सबसे बड़ा लाभ कोई अगर मिलने वाला है तो उत्तर प्रदेश के इंफ्रास्ट्रक्चर को मिलेगा।
राहुल गांधी, मायावती जी या विपक्ष के जितने नेता हैं वो सब इसको बिल्कुल निराशावादी बजट बता रहे
हाँ, वो निराशावादी इसलिए बनाएँगे, बताएँगे, अस्सी लाख गरीबों के लिए मकान की योजना है, अस्सी लाख लोगों के लिए। और उत्तर प्रदेश में हमने जो मुख्यमंत्री आवास योजना और प्रधानमंत्री आवास योजना के माध्यम से 45 लाख आवासों की कार्य योजना को पाँच साल में संपादित किया है। अगर 80 लाख आवास वहाँ पे बनेंगे, सबसे भाग, बड़ा भाग उत्तर प्रदेश को मिलेगा, वो गरीबों को मिलेगा। गरीबों के लिए सपा बसपा माकपा भाकपा कांग्रेस चाहते नहीं, इसलिए इनको तकलीफ होगा।
हैं। देखिए राहुल गांधी जी,
साठ लाख नौजवानों की नौकरियों के लिए जो सृजन है ये अतिरिक्त है। पूंजी निवेश जो हमारा आयात बढ़ा है, आयात संवर्धन जो हुआ है, उसके अतिरिक्त जो पूंजी निवेश हमारा बढ़ गया है या और बढ़ाने के प्रयोजन है, उसका सीधा लाभ किस पे होता है? उस पर रोजगार का सृजन से होता
देखिए राहुल गांधी कह रहे हैं Modi government zero sum budget, nothing for salaried class, middle class, the poor and deprived, youth, farmers, MSME, किसी के लिए कुछ नहीं है राहुल गांधी कह रहे
है। अब हाँ, उनके लिए तो कुछ नहीं है, जो राजनीतिक रूप में बेरोजगार हैं उनके लिए कुछ नहीं है। जो हमारे नौजवान हैं उनके लिए रोजगार के तमाम अवसर प्रदान किए गए हैं। डिजिटलाइजेशन होगा, लाभ किसको मिलेगा? नौजवान को मिलेगा। शिक्षा का विस्तार होगा, लाभ किसको मिलेगा? नौजवान को मिलेगा। आज मोबाइल फोन हर हर विद्यालय में यहाँ पर टीवी हो पढ़ाई के लिए, लाभ किसको मिलेगा? नौजवान को मिलेगा। आज कृषि विश्वविद्यालय का विस्तार होगा, किसको मिलेगा? नौजवान को मिलेगा। आज जो जीरो बजट खेती का या जैविक खेती का संवर्धन होगा, लाभ किसको मिलेगा? मध्यम श्रेणी के किसान को मिलेगा। आज हर चीज में भी जो 400 वंदे मातरम ट्रेनों का संचालन होगा, किसको मिलेगा? मध्यम श्रेणी के लोगों को उसका लाभ मिलेगा।
हैं। आप तो सर शिक्षक हैं, मैं अगर आपसे नंबर देने को कहूँ कि सौ नंबर की ये परीक्षा थी बजट और इसमें अगर नंबर देना हो तो कितना नंबर देंगे?
देखिए, नंबर अगर मैं शत प्रतिशत दूँगा तो आप कहेंगे कि मैंने पक्षपात किया है। अगर मैं ये नहीं कहता हूँ कोई व्यक्ति पूर्णता पूर्ण होता है, लेकिन अगर एक दो प्रतिशत कहीं कमी है, पाँच प्रतिशत तक की कमी है, तो उसको भविष्य में पूरा किया जाएगा, उत्तर प्रदेश सरकार पूरा करेगी। लेकिन बगैर कमी के सभी वर्गों का, महिलाओं के लिए मिशन जो शक्ति है, मिशन आपका वात्सल्य है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को सशक्तिकरण का वो है, तमाम प्रयोजन है। किसानों के लिए उनके खेती के उपकरण के लिए, उनके खेती के सामान को सस्ता करने के लिए, उनके खाद और सिंचाई के हर घर के नल की व्यवस्था के लिए, किसान सम्मान निधि के लिए तमाम चीज़ें हैं।
तो ये एक दूरदर्शी बजट है जो सिर्फ वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए नहीं है, बल्कि इसका असर आने वाले 25 सालों में दिखाई देगा। कुछ इस तरह का बजट बता रहे हैं यूपी सरकार के deputy CM doctor Dinesh Sharma. ऐसे में विपक्ष के आरोपों पर साफ है कि विपक्ष इसको भले ही निराशावादी बजट बताए, लेकिन ये बजट एक ऐसा आशावादी बजट है जो बजट आम लोगों को फायदा पहुंचाएगा। कैमरा पर्सन प्रेम सिंह के साथ रणवीर, ABP news, Lucknow.
ABP news आपको रखे आगे।